acidity की समस्या आजकल बहुत बढ़ रही है। आपने देखा होगा, बच्चे हो या बड़े, सभी acidity से परेशान हैं, यानी कि हाजमा खराब होना। यदि सही समय पे इसका इलाज नहीं हुआ तो यह एक बहुत ही बड़ी बीमारी का रूप ले सकती है। हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। nootan's world DMK आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। यदि आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और बगल में आने वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ ऐसी घरेलू नुस्खे जो आपको acidity से हमेशा के लिए छुटकारा दिला सकती है। आपको बाहर की कोई भी दवाई लेने की ज़रूरत नहीं होगी, बल्कि आपके घर के किचन में ही acidity का इलाज मौजूद है। तो आइए जानते हैं कि ये क्यों होती है। जब हम कोई भी खाना खाते हैं तो हमारा शरीर उस खाने को पचाने के लिए एक प्रकार का एसिड को उत्पन्न करता है, जो उस खाने को गलाने और पचाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। लेकिन कुछ खाने की चीज़ ऐसी होती है जिसे पचाने के लिए हमारे शरीर को उस एसिड को अधिक मात्रा में पैदा करना होता है, जिसके वजह से हमें acidity की समस्या हो जाती है। सिंपल शब्दों में अगर कहा जाए तो हमारे शरीर इस एसिड को बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पैदा कर देता है, तो उसी वजह से acidity की समस्या हो जाती है।
यदि वक्त रहते इस acidity का इलाज नहीं हुआ तो ये बहुत ही बड़ी बीमारी का रूप ले सकती है, यहाँ तक कि अल्सर तक हो सकती है।
तो आइए पहले जानते हैं कि इसके क्या-क्या लक्षण हैं। इसके लक्षण में सबसे पहला लक्षण ये है कि इसमें सीने में दर्द भी होता है और कभी-कभी सीने में जलन भी होती है, उल्टी जैसी लगती है, जी मचलाने लगता है, पेट में जलन होती है, खट्टे डकार आते हैं। में जलन होने के साथ साथ पेट में दर्द भी रहता है और भूख बिल्कुल नहीं लगती है, पेट फूला फूला हुआ लगता है, कभी-कभी तो कॉन्स्टिपेशन भी हो जाती है। इससे क्या होगा कि और ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ जाती है।
तो आप चलिए जानते हैं कि acidity का वजह क्या है।
वजह यही है कि समय से खाना यदि आप नहीं खाएंगे तो acidity हो जाएगी। ब्रेकफास्ट यदि आप स्किप करके खा रहे हैं तो भी acidity होने की संभावना है। मोटे लोगों को ज़्यादा परेशानी है इसमें। यदि आप खाली पेट में चाय पी रहे हैं, कॉफ़ी पी रहे हैं, उससे भी acidity हो सकती है। टेंशन ज़्यादा ले रहे हैं, उससे भी acidity हो सकती है। ज़्यादा मसालेदार तला भुना खा रहे हैं, इससे भी acidity होती है। ज़्यादा स्पाइसी खाना नहीं खाना है। और यदि आप बढ़ती उम्र है तो ये कॉमन है, acidity का प्रॉब्लम आना ही है। और यदि आप चीनी ज़्यादा खा रहे हैं, नमक ज़्यादा खा रहे हैं, मैदा का सामान ज़्यादा ले रहे हैं, ये सारे चीज़ acidity का कारण बनता है। तो हमें ये ध्यान रखना होगा कि खाने से पहले ऐसा क्या खाया जाए या फिर खाने के बाद ऐसा क्या खाया जाए जिससे कि acidity ना हो।
और सबसे खास बात, मैं आपके साथ में आज ऐसी रेमेडीज शेयर करने जा रही हूँ जो पाँच मिनट में आपको आराम देगी।
कभी किसी किसी लोगों को आपने देखा होगा कि खाना खाते साथ ही वो सो जाते हैं, नहीं करते हैं।
फिर वॉक
खाना खाने के बाद थोड़ा सा वॉक करना चाहिए, उसके बाद ही सोना चाहिए। तो वॉक और एक्सरसाइज न करने से acidity का प्रॉब्लम आपको आ सकती है। फिजिकल एक्टिविटी कम होने से भी एसिड ज़्यादा बनने लगता है, जिसकी वजह से आपका वज़न बढ़ जाती है और
जिससे कि acidity क्रिएट हो जाती है।
खाली पेट में कभी भी मेडिसिन ना लें। खाली पेट मेडिसिन लेने से gas बनती है, gas क्रिएट होती है और वो acidity को पैदा करती है।
और खाली पेट जैसे कोई कोई पेन किलर ले लिया, नहीं, बिल्कुल भी पेन किलर आपको खाली पेट नहीं खाना, कुछ भी आप खा लें उसके बाद ही आप पेन किलर खाएँ या कोई भी मेडिसिन खाएँ, तो इससे acidity नहीं होगी। और ज़्यादा जो चॉकलेट खाते हैं, चाय कॉफ़ी आदि ज़्यादा पीते हैं, ज़्यादा खटाई खा रहे हैं, ज़्यादा प्रेगनेंसी वुमेन को यदि ये बीमारी या ये acidity का प्रॉब्लम आता है तो ये कॉमन सी बात है, प्रेगनेंसी वुमेन को होती है, इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। इसके अलावा जिसे भी acidity का प्रॉब्लम है तो उसे अपना इलाज ज़रूर करना चाहिए। वो आपके किचन में ही सारी दवा है, बस आपको उसको यूज़ करना है और अपनी acidity के प्रॉब्लम से दूर रहना है।
Home Remedies में सबसे पहले आप सौंफ सौंफ को रखें
तो सौंफ को खाने से acidity का प्रॉब्लम नहीं आती है। भोजन को ये डाइजेस्ट करने का काम करती है, बहुत ही ईजिली पचा देती है। आप किसी भी होटल में आप जाएंगे, वहाँ पे आप देखेंगे कि खाना खाने के बाद आपको खाने दिया जाता है। ये एक माउथ फ्रेशनर का भी काम करती है और साथ ही ये acidity को रोकती है, ये पचाने का काम करती है, डाइजेस्ट करने का काम करती है खाना को। तो इसको आप ज़रूर खाना खाने के बाद लें। और साथ ही जीरा, जीरा भी acidity का बहुत बड़ा दवाई है, तो जीरा को खाना आप बिल्कुल ना भूलें। आपको क्या करना है, अच्छे से पानी में जीरा को उबाल लें, उसके बाद छान करके इसे ठंडा कर लें और उसके बाद आप इसे खाना खाने के बाद पिएं। इससे आपको acidity में बहुत आराम मिलेगा और तुरंत में आपका खाना पच जाएगा। और मैं आपको बताने जा रही हूँ तीसरी Home Remedies, ये है लौंग। लौंग जो है आप फूल वाला लौंग लें, एक लौंग लेना है, एक से ज़्यादा आपको नहीं लेना है। फूल वाला लौंग लें, एक लौंग लेना है और बस दांत में आपको दबा के रख लेना है एक कोना में, और उसका जो आप रस जाएगी आपके अंदर पेट में, तो वही वो खाना को पचाने का काम करती है। ये Home Remedies बताने जा रही हूँ जो कि acidity के लिए बहुत ही ज़्यादा राहतमंद है, बहुत ही अच्छी दवा है। ये है दालचीनी और हनी का मिक्सचर। दालचीनी को आप कूट लें और हनी में आपको मिला के इसे खाना है। और खाना खाने से पहले यदि आपने खाया, चाहे जितनी भी हैवी फूड लें, वो आपको तुरंत में डाइजेस्ट कर देगी।
तो आप
ये बहुत ही अच्छी इसमें पचाने की शक्ति होती है, पेट में gas नहीं बनने देती है, पेट दर्द या acidity से ये बचा के रखती है। इसलिए दालचीनी और हनी का मिक्सचर को आप ज़रूर लें। और पांचवा मैं आपको जो Home Remedies बताने जा रही हूँ वो है दालचीनी का पाउडर। दालचीनी का पाउडर को आप क्या करें, पानी में उबाल लें और दिन भर में आपको दो बार सुबह और शाम लेना है। acidity काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगी। आप छठा Home Remedies बेसिल लीव्स यानी कि तुलसी के पत्ते, ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल पत्ते होते हैं, आपको तो पता ही है। इसे पानी में उबाल के खाएं या फिर आप इसका चाय बना के पिएं, ये हर हालत में आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी, आपके खाने को बहुत ही अच्छे से पचाएगी और बहुत सारी प्रॉब्लम, बहुत सारी बीमारियों को भी ये ठीक करती है। तो इस acidity के प्रॉब्लम को बहुत ही जल्दी क्योर करती है। ये है ग्रीन कार्डमम यानी कि हरी इलायची। तो पेट और सीने में जिसको जलन होती है acidity में, तो उसके लिए ये इलायची का पाउडर बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। हरी इलायची का आप पाउडर बना लें और उसको उबाल लें पानी में उसके बाद आप उसे पिए, या फिर आप चाय में डाल के इलायची का पाउडर को पिए, तो आपकी और acidity का प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आने देगी।
अब आठवीं Home Remedies जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहद लाभप्रद है।
जो कि acidity के लिए बहुत ही बेहद फ़ायदेमंद है, वो है हल्दी, टर्मरिक। हल्दी वाला पानी पिएँ आप। हल्दी वाला पानी पीने से भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होती है acidity में, या फिर हल्दी वाला दूध आप पिएँ, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि दूध को आप ठंडा करके पिएँ। तो ठंडे दूध में आपको क्या करना है, दूध में हल्दी मिला लें, उसके बाद पिएँ, या फिर आप ठंडे पानी में हल्दी मिला के आप इसे पिए, तो इससे acidity ख़त्म हो जाती है। प्रकृति ने ऐसे ऐसे फ्रूट्स दिए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है acidity के लिए। आंवला का पाउडर को यदि आप एक गिलास पानी में रोज़ एक चम्मच अगर आप बना के पिएंगे, acidity के प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिल सकता है। और ज़्यादा हाइपर acidity है आपको तो आप दिन में दो बार आप इसका पानी लें, सुबह और शाम कभी भी ले सकते हैं। तो इसका यूज़ आप ज़रूर करें, acidity बहुत जल्दी ठीक हो जाती है इससे।
इसके साथ ही पका हुआ केला यदि आप खाते हैं तो आपके खाने को ये बहुत ही जल्दी डाइजेस्ट करती है, बहुत जल्दी पचाती है और acidity
के प्रॉब्लम को आने से रोकती है। साथ ही अनार का जूस आप पिएँ, खाना खाने के बाद अनार का जूस एक गिलास पी लें तो उससे भी आपका खाना बहुत ही जल्दी पचता है और बिल्कुल भी acidity का प्रॉब्लम नहीं होने देगी।
यदि जब भी आपको बर्निंग सेंसेशन हो तो बस आपको एक केला खा लेना है और वो आपके acidity को ख़त्म कर देगी। इसके साथ ही मैं कुछ और फ्रूट्स का नाम लेने जा रही हूँ जो कि acidity में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, जैसे वाटरमेलन हुआ, तरबूज, cucumber. Coconut water is very beneficial in case of hyper acidity, तो इसे आप ज़रूर लें। कोकोनट वाटर बहुत अच्छी होती है पेट के लिए भी। तो साथ ही पुदीना बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, उसमें ठंडक होती है जो कि आपके पेट के acidity को ख़त्म करती है।
इसके साथ ही जब आपको acidity महसूस हो तो आप ठंडे दूध का भी सेवन कर सकते हैं। ठंडे दूध को आप वन फोर्थ ग्लास आप लें और उसे आप सिप कर करके थोड़ा थोड़ा करके पिए, इससे भी बहुत ज़्यादा राहत मिलती है acidity में।
और साथ ही जिंजर
अदरक का बस आप एक टुकड़ा यदि आप पानी में उबाल के खाएं खाना खाने से पहले तो आप अच्छे से अच्छे चीज़ को भी आप पचा लेंगे। इसमें acidity बनने ही नहीं देती है अदरक, ये बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। बस खाना खाने के पहले आप एक टुकड़ा इसे खा लें और साथ ही यदि आप गुड़ भी खा लें तो गुड़ खाली खाना खाने के बाद आपको खाना है।
इसके साथ ही आपको डेली एक्सरसाइज करनी है और फिज़िकल एक्टिविटी आप अच्छे से करें और टाइम से खाना खाएं, बस।
तो आपको बिल्कुल भी acidity की प्रॉब्लम नहीं होगी।
तो आपको पाँच मिनट में आराम चाहिए तो उसके लिए आप अजवाइन का यूज़ करें, पाँच मिनट में आपको राहत मिल जाएगी।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी? वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली में से शेयर करें ताकि उन्हें भी इस सभी का फ़ायदा हो सके, acidity से उन्हें भी राहत मिल सके।
इस वीडियो के द्वारा मैंने बहुत ही बेनिफिशियल, बहुत ही लाभदायक आपके साथ में Home Remedies शेयर किया है जो कि acidity के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। तो इसे आप जितना हो सके शेयर करें और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
फिर मैं आने वाले बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरी सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।